पिछले वीडियो में हमने दसवीं गणित का अध्याय आठ के कुछ महत्वपूर्ण सवालों को देखे थे। अब आज के इस पार्ट में भी हम अगला सवाल देखते हैं। अब है सवाल प्रश्नावली आठ दशमलव दो का तीसरा प्रश्न। प्रश्न है, यदि टेन ए प्लस बी बराबर करनी तीन और टेन ए माइनस बी बराबर एक बटे करनी तीन, जिसमें ज़ीरो छोटा है ए प्लस बी से और ए प्लस बी छोटा या बराबर है नब्बे डिग्री से, जहां ए बड़ा है बी, तो ए और बी का मान ज्ञात कीजिए। तो पिछले वीडियो में भी हमने इसी टाइप का एक सवाल करा था, उदाहरण आठ। उसमें हमने इन दो मानों को देखा था और क्या ज्ञात करना था उसे देखा था। तो यही चीज़ें हम इसमें भी देखेंगे। ये टेन ए प्लस बी बराबर करनी तीन और टेन ए माइनस बी बराबर एक बटे करनी तीन, इन दो मानों को हम देखेंगे और ए और बी ज्ञात करना है। बाकी बीच का लिखे हुए से हमें कोई मतलब नहीं है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे ये टेन ए प्लस बी बराबर करनी तीन, ये प्रश्न के अंदर ही दिया है तो हम लिख देंगे यहाँ पे दिया है। अब इस टेन ए प्लस बी को तो ऐसा ही उतार देंगे और बराबर में इस करनी तीन को देखेंगे। तो ये करनी तीन हमें मान देखना है किसके अंदर, टेन के अंदर, क्योंकि बराबर के इधर टेन आया है तो करनी तीन को भी हम टेन के अंदर देखेंगे। तो टेन के अंदर करनी तीन किसमें मान होता है, तो टेन के अंदर ये मान होता है करनी तीन साठ डिग्री का। तो हम इस करनी तीन की जगह लिख देंगे टेन साठ डिग्री। अब टेन से टेन हटा देंगे तो बचेगा क्या हमारे पास, ए प्लस बी। तो ए प्लस बी और बराबर में बच रहा है साठ डिग्री। इसे बना देंगे समीकरण एक। अब ऐसे ही हम टेन ए माइनस बी बराबर एक बटे करनी तीन को लें, ये भी हमें प्रश्न के अंदर ही दिया है इसलिए हम यहाँ पे लिख देंगे दिया है। अब इसमें टेन ए माइनस बी को तो ऐसा ही लिखेंगे हम और बराबर में अब इस बार हमें देखना है एक बटे करनी तीन, ये टेन के अंदर किसका मान होता है। तो एक बटे करनी तीन टेन के अंदर अगर मान देखें तो ये होता है टेन तीस डिग्री का। तो हम यहाँ पे अब लिख देंगे इस एक बटे करनी तीन की जगह टेन तीस डिग्री। तो टेन से टेन हट जाएगा तो इस बार बचा हमारे पास ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री। ये बना देंगे समीकरण दो। अब हम समीकरण एक और दो को जोड़ देंगे। तो समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर सबसे पहले हम समीकरण एक उतार लें यहाँ ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री, और अब उतार देंगे समीकरण दो को ए माइनस बी बराबर तीस डिग्री। अब प्लस बी से ये माइनस बी तो कट जाएगा और ए और ए जुड़ के हो जाएगा टू ए, और बराबर में तीस और साठ को जोड़ा तो ये हो गया नब्बे डिग्री। अब ए का मान निकालना है तो हम ए को यहीं रहने देंगे, बराबर के इधर नब्बे डिग्री तो पहले से था ही सही, और इस दो को भी अब नब्बे के बटे में ले आएंगे हम, तो दो से जब नब्बे काटेंगे तो दो चौक आठ बचेगा एक, तो एक और ज़ीरो मिला के दस बन गया, दो पंजे दस, तो ए बराबर आया हमारे पास पैंतालीस डिग्री। ये ए का मान निकला है अभी हम। अब बी का मान यदि निकालना है हमें तो हम क्या करेंगे, इस ए के मान को या तो हम समीकरण एक में रख दें या समीकरण दो में रख दें। तो इस बार मैं इस ए के मान को समीकरण एक में रख रहा हूँ, क्योंकि समीकरण एक प्लस वाली है इसलिए इसके अंदर मैं ये मान रख रहा हूँ। पिछले सवाल में उदाहरण आठ में समीकरण दो प्लस वाली आई थी इसलिए मैंने समीकरण दो में रखा था। इस बार ये प्लस वाली समीकरण एक है इसलिए हम समीकरण एक में रख लेते हैं। तो अगर हम इस मान को समीकरण एक में रखें तो समीकरण एक थी ए प्लस बी, तो ए की जगह तो हम रखेंगे पैंतालीस डिग्री प्लस बी को ऐसे लिखेंगे और बराबर में था हमारे पास साठ डिग्री। ये ए प्लस बी बराबर साठ डिग्री था, तो ए की जगह हमने ए का मान रख दिया पैंतालीस प्लस बी को ऐसे लिखा और साठ डिग्री को भी ऐसे लिख दिया। अब बी का मान निकालना है तो बी बराबर साठ तो पहले से इधर है ही, और पैंतालीस को भी यदि इधर ले आएंगे तो ये प्लस की जगह माइनस का पैंतालीस डिग्री हो जाएगा, तो बी बराबर बचेगा पैंतालीस में से साठ में से पैंतालीस घटाने पे पंद्रह डिग्री। तो ये आ गया हमारे पास बी का मान। तो ए का मान पैंतालीस डिग्री आया था, बी का मान पंद्रह डिग्री। आखिरी में अब हम उत्तर लिख देंगे, अतः ए बराबर पैंतालीस डिग्री व बी बराबर पंद्रह डिग्री है। ये हो गया इसका आंसर।